PU में लगातार काफ़ी बार रिपीट हुआ हुआ ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2012 में, फिर 2014 में, 2015 में और दो उसके बाद भी सेम लाइंस के ऊपर 2017 में क्वेश्चन देखने को मिला था। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि टी एक लीनियर ऑपरेटर है एक वेक्टर स्पेस आर क्यूब के ऊपर जो इस तरीके से डिफाइंड है। आपको शो करने की जो टी है वो इन्वर्टिबल है। शो क्या करना है कि टी इन्वर्टिबल है और टी इनवर्स फाइंड भी करना है। तीन नंबर बिल्कुल फ्री के आपको देखने को मिलेंगे अगर आप ये क्वेश्चन कर लेते हो तो। बिल्कुल सेम क्वेश्चन हम एक और अपलोड कर चुके हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें, हमने क्या लिया, फर्स्ट स्टेप है कि अगर एक्स वाई जेड बिलोंग करता है कर्नल ऑफ टी से, तो इसका मतलब T of X Y Z किसके इक्वल चला जाएगा, जीरो के बराबर, क्योंकि कर्नल में जो भी एलिमेंट्स होते हैं उनकी मैपिंग क्या होती है, जीरो के बराबर। तो अब ये पुट कर दो T of X Y Z, तो ये बना X minus two Y minus Z, Y minus Z और एक्स इक्वल टू, ये बनेगा जीरो जीरो जीरो। अब कंपेयर करो एक एक एलिमेंट, तो x की वैल्यू आपके पास आ गई जीरो के बराबर, तो y minus z equal to zero बना, और एक बनेगा x minus two y minus z equal to zero. जब आपने ये कंपोनेंट कंपेयर किया जीरो, ये कंपोनेंट कंपेयर किया जीरो, ये कंपोनेंट कंपेयर किया जीरो, तो y minus z equal to zero बना, तो उसके बाद आपके पास बनेगा two y minus two z equal to zero. जब आप इन दोनों को सॉल्व करोगे, जैसे y की वैल्यू z के इक्वल आ गई, वो इसमें पुट कर दो तो z की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी, फिर y की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी। तो फाइनली क्या हुआ, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो, z की वैल्यू जीरो। तो कर्नल में केवल और केवल एक एलिमेंट आया आपके पास, that is kernel of T में क्या आपके पास आया, जीरो जीरो जीरो, सिर्फ ये एलिमेंट आया। इसका मतलब दिस इम्प्लाइज कि टी एक इन्वर्टिबल ऑपरेटर है। टी क्या है, एक इन्वर्टिबल ऑपरेटर है। किसके ऊपर, operator on R cube. T एक इन्वर्टिबल ऑपरेटर है आर क्यूब के ऊपर। अब हमें इन्वर्स निकालना है। मान लेते हैं कि T of X Y Z किसके इक्वल आ गया, A comma B comma C के इक्वल है। तो यहाँ से हमने ट्रांसफॉर्मेशन की वैल्यूज लिख दी, x minus two y minus z, y minus z और x equal to A comma B comma C. अब x की वैल्यू किसके इक्वल है, c के बराबर है, तो x की वैल्यू आ गई c के बराबर। तो क्या बनेगा आपके पास, x minus two y minus z equal to A और y minus z equal to B. तो यहाँ पे x की वैल्यू पुट कर दो इस वाले पार्ट में, तो आपके पास बनेगा b minus A equal to two y plus z. देखो ये दोनों एलिमेंट्स उस तरफ गए, x को पुट कर दिया c, b नहीं होगा ये होगा c, it will be c. So erase कर देते हैं, चलो इसे।
तो ये बनेगा आपके पास c माइनस ए, ठीक है। तो अब आपके पास ये दो लीनियर इक्वेशंस बन गई, एक बन गई कि टू वाई प्लस जेड की वैल्यू आ गई सी माइनस ए के बराबर, एक आ गया कि वाई माइनस जेड की वैल्यू बन गई बी के बराबर। अब इन दोनों इक्वेशन से y और z की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले y की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, minus A plus B plus C upon three, ठीक है। और z की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, minus A minus two B plus C upon three. तो x की वैल्यू c आ गई, y की ये आ गई, z की ये आ गई। अब ये तीनों वैल्यूज इसमें पुट हो जाएंगे आपके पास। देखो बेसिकली था क्या हमारे पास कि t of x y z किसके इक्वल है, ए बी सी के इक्वल है। तो t inverse of A B C किसके इक्वल आ गया, एक्स वाई जेड के इक्वल आ गया। तो x की वैल्यू c थी, y की वैल्यू जो आपने ऊपर निकाल ली है, z की वैल्यू ये आ गई। तो x, y और z ये तीनों वैल्यूज आ गई, तो इसका मतलब t इनवर्स आपके पास ये ऑपरेटर निकल गया, ठीक है। तो इस तरीके से किसी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का, किसी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का या लीनियर ऑपरेटर का इनवर्स आप निकाल सकते हो। फ्री के मार्क्स हैं, सिर्फ पहले स्टेप में शो कर दो कि कर्नल ऑफ टी में सिर्फ जीरो एलिमेंट है। ये आपके पास स्टेप नंबर वन हो गया। स्टेप नंबर टू में क्या करो कि T of X Y Z को ए बी सी के इक्वल मान लो। T of X Y Z को किसके इक्वल मान लो, ए बी सी के इक्वल। इसे equation number two, step number two consider कर लो। उसके बाद सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा।